नमस्कार मैं हूँ सुचारता कुक्रेती अब एक ऐसी खबर जो एटियम इस्तेमाल करने वाले हर शक्स के लिए जरूरी है पुने में पुलीस ने एटियम में ठंगी करने वाले गिरू का परदा फाश किया है ये गैंग माचिस की तीली की सहारे एटियम हैंक करके ठंगी की वारदात को अंजाम देता था पैसा निकालने वाले के जाने के बाद ये फसे हुए नोटों को बड़ी आसानी से निकाल लेता था ये गिरू एक महीने में 13 से जादा वारदातों को अंजाम दे चुका है पुरे इसे अजय कामले की रिपोर्ट एक माचिस की तीली और ब्लेट की जरिया आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली हो सकता है ये सुनकर हैरान मत हो ये पुरे की साइबर सेल ने एक ऐसे गिरू का परदाफाश गिया है जो माचिस की तीली और ब्लेट की मदस से एटियम मशीन को हैंग करके लोगों को चपत लगा रहा था साइबर सेल ने गिरों के मुहमद अक्राम अंसारी और मुहमद खुर्शीद अंसारी नाम के दो लोगों को गिराफतार किया है पुलिस को एक महिने में 13 से ज्यादा ऐसी शुकायटे मिली कि पैसे निकालते वक्त एटियम मशीन हैंग हो गई पैसा निकलता नहीं था लेकिन कुछ दिर बाद ट्रांजेक्शन का मैसेज आ जाता था देखा तो मैसेज आया कि हमारा 10 घजर रुपई अकंड में से गया मैंने जब अमॉंट डाला मेरा, अमॉंट के बाद जो मैं इंटर किया, तो इंटर करने के बाद पूरा मशीन हैंग हुआ इसा लग रहा है, मुझे लगा मशीन खरा भी है, तो मैं काट निकल के चल गया मैं आप आपको दिखाते हैं कैसे ये गिरो वारदात को अंजाम दे रहा था माचीस की तिल्ली को जो यहां पे कीपे आड दिकाया गया है उसमें लेफ साइट जीरो बटन के लेफ साइट का जो बटन होता है उसके अंदर ये माचीस की तिल्ली डाल देता है इस तरह से इस सिस्टिम स्लो हो जाता है जब आप कौनसा यह बटन या पर प्रेस करेंगे तो वो बटन कोई भी प्रेस नहीं हो सकता माचिस की तिल्ली लगाया है, उस माचिस के तिल्ली को इस ब्लेड से निकाल देता है, इस ब्लेड से निकाल देता है, इस तरह से इस तिल्ली को माचिस ब्लेड से निकाल देता है, जब यह तिल्ली निकल जाने के बाद, सिस्टीम फिर से वर्क करने लगता है, ग्राक के पीछे जो आरोपी खड़ा होता है वो सबसे पहले ग्राक ने दबाया हुआ पींज होता है वो देख लिया होता है उसके बाद येस बटन दबा के अगला ट्रांजेक्शन पूरा करते हैं इस तरह से और आज से पैसे निकल कर निकल जाते हैं गिरोफ पकड में तब आया जब साइबर सेल के एक कॉंस्टेबल आदेश चलवा दी पुड़े के शिवाजी नगर इस्थित केंडरा बैंक के एटियम से पैसे निकालने पहुचे एटियम के अंदर दो लोग को छेड़ छाल कर रहे थे कॉंस्टेबल को जब शक हुआ तो उसने दोनों आरोपियों से पुच्टाज की पहले तो वो आनाकानी करते रहे जब कॉंस्टेबल ने सक्ती की तो अपना गुना कभूल कर लिया पकड़े के दोनों आरोपी यूपी के रहने वाले हैं अब तक इन्होंने एक ही एटियम से 30,000 रुपे तक निकाले हैं पुलिस को शक है कि इस गिरों के लोगों ने दूसरे शहरों में भी वार्दात को अंजाम दिया है अब पुलिस पुच्टाज करके इन साथियों के तलाश में जोट कई है से एटियम से लोगों के पैसे चुराय है टैमेरों सोरज के साथ अजय कामले इंडिया थीवी पुने